और महाराष्ट्र में चुनाव प्रचार का शोर थम गया। प्रचार के आखिरी दिन महाविकास अघाड़ी और महायुति के बीच जमकर जुबानी जंग देखने को मिली। कांग्रेस की तरफ से rahul gandhi ने मोर्चा संभाला। उन्होंने पोस्टर के जरिए बीजेपी पर हमला किया, जिसका बीजेपी ने पोस्टर के जरिए ही जवाब दिया है। इसी तरह शिवसेना के दोनों गुटों के साथ sharad pawar और ajit pawar ने भी एक दूसरे पर सियासी तीर चलाए।
वोटिंग से पहले महाराष्ट्र में जुबानी जंग, राहुल के वार का बीजेपी ने किया पलटवार, sharad pawar ने भी भतीजे पर किया वार। महाराष्ट्र में चुनाव प्रचार के आखिरी दिन सोमवार को पार्टियों के बीच जमकर वार पलटवार हुआ। कांग्रेस नेता rahul gandhi प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक तिजोरी लेकर पहुंचे और उसे खोलकर कुछ पोस्टर निकाले और बीजेपी पर जमकर हमला बोला। राहुल ने बीजेपी के एक हैं तो सेफ हैं के नारे पर तंज कसा और पोस्टर में pm modi और उद्योगपति गौतम अडानी को दिखाकर नारे का मतलब समझाया। राहुल ने आरोप लगाया कि मुंबई के धारावी को बीजेपी सरकार ने अडानी को दे दिया।
एक है तो सेफ है। एक कौन है? एक नरेंद्र मोदी जी हैं, अदानी जी हैं, अमित शाह जी हैं। सेफ है तो कौन सेफ है? अदानी जी सेफ हैं। कष्ट किसको होगा? धारावी की जनता को होगा। नुकसान किसका होगा? धारावी की जनता को होगा। जो हिंदुस्तान की स्मॉल और मीडियम इंडस्ट्रीज हैं, जिसका एक चिन्ह धारावी है, उसको एक व्यक्ति के लिए खत्म किया जा रहा है।
राहुल के हमले के जवाब में बीजेपी ने भी तुरंत प्रेस कॉन्फ्रेंस की और बैकग्राउंड में बड़ा सा पोस्टर लगवाया, जिसमें sharad pawar, अशोक गहलोत, रॉबर्ट वाड्रा, रेवंत रेड्डी, भूपेंद्र हुड्डा के साथ गौतम अडानी की तस्वीरें थीं। बीजेपी नेता विनोद तावड़े ने कहा कि अडानी का सबसे ज्यादा विकास कांग्रेस के राज में हुआ। तावड़े ने कहा कि जब कांग्रेस सरकारें अडानी के साथ डील करती है तो वो सही है, लेकिन बीजेपी की सरकार में विकास के कामों के टेंडर ट्रांसपेरेंट तरीके से अडानी को मिलते हैं तो कांग्रेस को खटकते हैं।
राहुल जी ये देखिए कि रॉबर्ट वड्रा है, गहलोत जी है, तेलंगाना के मुख्यमंत्री है, शशि थरूर है, बाकी प्रदेशों के मुख्यमंत्री भी है, तो ये फोटो आपके उस सेफ में नहीं थे क्या? या अगर थे तो आपने दिखाए नहीं। इसका मतलब एक है तो सेफ है, rahul gandhi फेक है। धारावी की जमीन ये महाराष्ट्र सरकार के पास रहेगी, उस पर डेवलपमेंट कंस्ट्रक्शन का काम अडानी करने वाले हैं और इसलिए हमने किसी को जमीन दी नहीं है। अगर ये सब चीजें हो रही है धारावी में, झुग्गी झोपड़ी में रहने वाले हमारे मुंबई वासी को अपना पक्का घर मिल रहा है, तो राहुल जी अबू धाबी को शेख को नहीं मिल रहा है, इसलिए आप चिंतित है क्या?
विनोद तावड़े ने मुंबई में हमला बोला तो बीजेपी के प्रवक्ता संबित पात्रा ने दिल्ली में पोस्टरों के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस की। एक पोस्टर में सोनिया राहुल को नेशनल हेराल्ड मामले का आरोपी दिखाया गया तो दूसरे में लिखा था, छोटा पोपट ने कर दिया कांग्रेस को चौपट। संबित पात्रा ने कहा कि राहुल ने जो आरोप लगाए हैं इसके लिए उन्हें वैसी ही माफी मांगनी पड़ेगी जैसे 2019 में चौकीदार चोर है वाले नारे के लिए मांगनी पड़ी थी।